नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है ऑनलाइन Shorthand कोर्स की सीरीज में, जो मैं आपको बहुत लंबे समय से प्रोवाइड कर रहा हूं और उम्मीद है कि आप लोगों ने पिछले सारे चैप्टर बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिए होंगे। लास्ट क्लास में आपको मैंने पढ़ाया था कॉन्ट्रैक्शंस, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक दिन में कंप्लीट होने वाला नहीं है, तो मैं बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड होऊंगा अगर आपने वो चैप्टर किए बिना इस वीडियो को करना शुरू कर दिया तो। तो पहले उस चैप्टर को कंप्लीट कीजिए, उसके बाद ही आगे बढ़िए। एक एक वर्ड को कंप्लीट अच्छे से आपने करना है। हमने बीच के दो चैप्टर, हमने यहाँ पर दो तीन चैप्टर ओमिट किए हैं। जो चैप्टर हैं, एक है फिगर्स वाला, प्रॉपर नेम्स वाला, नोट टेकिंग वाला, ट्रांसक्रिप्शन वाला, एसेंशियल वॉवल्स वाला। ये चार चैप्टर हमने इसमें स्किप किए हैं, तीन तीन चैप्टर स्किप किए हैं। कारण आपको बता देता हूं। फिगर्स, पहली बात फिगर्स, फिगर्स इतनी सारी हैं, one two three four five six तो है ही, प्लस उसके बाद हंड्रेड, फिर थाउजेंड में जाता है, फिर लाख में, करोड़ में, इस तरीके से जाता है। तो आपको बता दूं, एग्जाम में कभी भी आपको फिगर बनाने के लिए टेंशन नहीं लेनी, आपको न्यूमेरिकल में लिखना है, बात खत्म। उसका भी एक तरीका होता है कि किस तरीके से आपको फिगर को हैंडल करना है एग्जाम में, वो मैं आपको आगे आगे चल के बताऊंगा। आपको इस चैप्टर को नहीं करना, क्योंकि ये चैप्टर किसी काम का नहीं है मेरे हिसाब से। आप बात करते हैं प्रॉपर नाउन की, तो आप एक बात बताइए, अगर आप लिमिटेड वर्ड्स के प्रॉपर नाउन, आपने रूल तो पढ़ लिए, राम अगर आपने लिखना है तो आप आर डाउनवर्ड और उसके बाद एम बना लेंगे, ये हो गया राम लाइन से ऊपर फर्स्ट प्लेस वॉल के साथ। लेकिन अगर मैं यहीं पर बोल दूं रामाचार्य, फिर आप क्या करेंगे? फिर आप कहेंगे कि अब तो मेरे को आता ही नहीं है ना। तो प्रॉपर नाउन्स या नेम जो होते हैं उनको करने का कोई रूल नहीं है। कितने भी रूल पढ़ लीजिए, आपके सामने मैं ऐसे ऐसे वर्ड ला के रख दूं, जैसे एक सेलिब्रिटी का नाम बोल देता हूं, आयुष्मान खुराना। अब आप कैसे बनाएंगे इन वर्ड्स को, जल्दी जल्दी कैसे बनाएंगे? इसीलिए इनको करने की एक टेक्निक होती है, तो इसीलिए ये चैप्टर मैंने आपके ओमिट करा दिए हैं। और इसके बाद हम बात करते हैं नोट टेकिंग की। तो नोट टेकिंग और ट्रांसक्रिप्शन का मतलब क्या है, वो सब हम जब मैगजीन्स करेंगे तब हम समझेंगे कि कैसे आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। रिविजनरी में मैंने आपको जो बताया हुआ है कि रिविजनरी आपने करनी है। उसके बाद होती है डिक्टेशंस, वो कैसे होती हैं, वो जब Dictation आप शुरू करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। मैंने होमवर्क कैसे करना है उनके लिए ऑलरेडी वीडियो बना के रखी हुई है, तो वो आपको बाद में ही करनी है। एसेंशियल वॉल जैसी कोई चीज नहीं है मेरे मानने में, आपको जितने वॉल्स पढ़ा दिए हैं वो सफिशियंट है। ठीक है दोस्तों, तो आपको मैंने रीजन बता दिया कि क्यों आपको मैंने चैप्टर स्किप किए हैं। आप बिल्कुल भी ये मत सोचिएगा कि मैंने कोर्स को कंप्लीट करने के लिए ये चैप्टर स्किप किए हैं। आप खुद से इस चीज को समझिए, खुद से चैप्टर देखिए। अगर आपको लगता है कि मैंने जानबूझ के चैप्टर छोड़ाए हैं किसी गलत इंटेंशन से कि चैप्टर मुझे जल्दी जल्दी खत्म करना है कोर्स, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मेरी जो इंटेंशन है मैंने आपको शुरुआत में ही क्लियर कर दी थी कि वो वो चैप्टर आपको मैं सारे कंप्लीट कराऊंगा जिनसे आप एक अच्छे Shorthand लिखना मतलब लिख पाएंगे। ठीक है, एक अच्छे स्टेनोग्राफर आप बन सकते हैं, वो सब कुछ आपको कराऊंगा मैं जो इंपॉर्टेंट है। जो अननेसेसरी की टाइम वेस्ट की चीजें हैं वो आपको पढ़ा के कोई फायदा है नहीं। तो आज बात करते हैं स्पेशल कॉन्ट्रैक्शंस की। स्पेशल कॉन्ट्रैक्शंस क्या होते हैं?
स्पेशल कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं formed by employing the first two और three strokes of the full outline, यानी कि पहले दो या तीन अगर हम स्ट्रोक्स बना दें उसी से हम पूरा आउटलाइन कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, ये होते हैं स्पेशल कॉन्ट्रैक्शन। दूसरे होते हैं मीडियल ओमिशन, यानी कि बीच के किसी वर्ड को अगर हम गायब कर दें तो भी उन्हें हम स्पेशल कॉन्ट्रैक्शंस में इंक्लूड करते हैं। और तीसरा होता है इंटरसेक्शन, यानी कि किसी एक आउटलाइन पे दूसरे आउटलाइन को काट के हम उस वर्ड को कंप्लीट कर सकते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं क्या। पहला एग्जाम्पल है हमारे पास पेकुलियर। अब देखिए पेकुलियर बनेगा इस तरह से और पेकुलियरिटी भी बनेगा इस ही तरह से। तो मैंने क्या किया, पहले दो पी और के से ही पूरा वर्ड डिफाइन हो गया कि ये पेक्यूलर बनेगा या पेकुलियरिटी बनेगा। ठीक है, तो यानी कि ये एक स्पेशल कॉन्ट्रैक्शन है और बहुत बार आपको पेक्यूलियर Dictations में मिलेगा। परफॉर्म, ये भी बहुत बार मिलेगा। परफॉर्म में मैंने क्या किया, पी, आर और एफ तीन स्ट्रोक्स के साथ पूरा वर्ड कंप्लीट कर दिया, ये हो गया मेरा परफॉर्म। ठीक है, और परफॉर्म्ड भी मेरा यही बनेगा। क्लियर है? ये जो मैंने आपको रूल ऊपर समझाए दो तीन, ये बस उन्हीं को अप्लाई करके दिखा रहा हूं। गवर्न्ड, ये हो गया मेरा गे और ये हो गया वी, बस इसी से गवर्न भी बन गया और गवर्न्ड भी बन गया। अब बात करते हैं इनकॉर्पोरेट। अब देखिए इनकर, इनकर, ये हो गया मेरा इनकर, I N C U R R, ठीक है, इनकर और इनकॉर्पोरेटेड सेम बनेगा। तो यानी कि पहले दो स्ट्रोक से ही मैंने इसको कंप्लीट कर दिया कि इनकॉर्पोरेटेड या इनकर कैसे बनेगा। ठीक है, रिप्रेजेंट, आर और पी से ही मेरा बन गया रिप्रेजेंट। ठीक है दोस्तों, तो ये समझ में आ गया आपको कि स्पेशल कॉन्ट्रैक्शंस कैसे यूज होते हैं और क्या होते हैं। अब देखते हैं आगे चैप्टर में क्या बचा है, छोटा सा चैप्टर है। अगला वर्ड है पार्लियामेंट। पार्लियामेंट से ही पार्लियामेंट्री बना, देखिए कैसे, ये हो गया मेरा पार्लियामेंट्री। ठीक है, पार्लियामेंट और पार्लियामेंट्री आपने इस तरीके से बनाना है। अब देखिए टेलीग्राम, अब देखिए टेलीग्राम में क्या है, बीच में आया है, तो बीच वाले को मैंने गायब कर दिया। जैसे इसमें क्या है, मैंने मेंट को गायब करने के लिए पार लिया और फिर री बनाया खाली, मेंट तो गायब ही कर दिया। ठीक है, अब इस वर्ड में क्या है, ये मीडियल वाले हैं यानी बीच में, टेलीग्राम का ई जी आर गायब कर दिया, टेली और एम, बस टेलीग्राम, बाकी गायब हो गया बीच का। तो ये हैं स्पेशल कॉन्ट्रैक्शंस जो कि बहुत इंपॉर्टेंटली आपको करने हैं। एनलार्ज, एन को मैंने इंटरसेक्ट किया जे से, इसको बोलते हैं इंटरसेक्शन। समझ में आया इंटरसेक्शन क्या होता है? बताया था मैंने, एक स्ट्रोक को दूसरे स्ट्रोक के से काटना और उसका, उससे पूरा वर्ड बनाना, वो होता है इंटरसेक्शन। तो ये हो गया इंटरसेक्शन। अब एनलार्जर, एन, अब आपको पता है लार्जर का जो ग्रामलॉक्स होता है ये होता है, अगर पढ़ा होगा अच्छे से तो, तो एन और लार्जर का आपने ग्रामलॉक्स यूज किया इंटरसेक्ट करके, तो ये हो गया एनलार्जर। नेवरदीलेस, तो खाली नेवर लिखना है तो ये होता है मेरा नेवर, ठीक है। लेकिन नेवरदीलेस में क्या है, मैंने नेवर ने, ये बनाया एन, ये बनाया इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट कर दिया वी को, तो ये हो गया मेरा नेवरदीलेस। कितनी मजेदार लैंग्वेज है यार, मजा आ गया। मतलब कुछ करना ही नहीं, आगे आगे चल के आपको सब स्पेशल कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन इसी सब पे काम हो, काम हो जाएगा आपका। तो आपको लेकिन अगर बेसिक्स अच्छे से किए होंगे वो तभी काम आएगा। चैप्टर खत्म हो रहा है यहाँ पर, कुछ ज्यादा और नहीं है, लेकिन एक एक स्पेशल कॉन्ट्रैक्शंस को अच्छे से खत्म करना है आपको, ये वादा है आपने जो मेरे को देना है, ठीक है। अच्छे से कीजिए। एक्सरसाइज कौन सी करनी है देखिए, 125 करनी है, 129 करनी है, 134 करनी है, 38 करनी है और 142 करनी है। बस बीच की छोड़ दीजिए, जो भी बीच की एक्सरसाइजेस हैं वो आपको सभी छोड़नी है। ये एक्सरसाइज आपको कंप्लीट करनी है। हर कॉन्ट्रैक्शन, स्पेशल कॉन्ट्रैक्शन को करने के बाद एक एक्सरसाइज आ जाएगी, उसको कंप्लीट आपने करना है। जब ये सारी एक्सरसाइज अच्छे से कंप्लीट हो जाएंगी तब जाके इस ये चैप्टर हमें पूरी तरीके से खत्म मानेंगे। तो दोस्तों पूरी उम्मीद आप लोगों से है कि आप लोग अच्छे से मेहनत करेंगे, इस चैप्टर को खत्म करेंगे और मुझे प्राउड फील कराएंगे जब आप ये पूरा कोर्स कंप्लीट कर लेंगे। मैंने आपको शुरुआत में ही बोला था बहुत ज्यादा प्रोफेशनलिज्म की जरूरत नहीं है और ना ही मैं बहुत ज्यादा प्रोफेशनलिज्म से पढ़ाना पसंद करता हूं। पढ़ाना इस तरीके से है कि जैसे मैं आपके सामने बैठा हूं, आपके घर में बैठा हूं, ठीक है। जितना जरूरी है बिना छोड़े उतना आपको पढ़ाऊंगा, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। बस आप मेहनत कीजिए, जितनी ज्यादा मेहनत करेंगे उतनी ज्यादा आपकी इंप्रूवमेंट Shorthand में होगी, ये मैं हमेशा से कहता हूं। दोस्तों बस अब दो चार चैप्टर और रह गए हैं, इनफैक्ट दो चार भी और ज्यादा नहीं, इंटरसेक्शन का तो पूरा एक अलग से ही एक चैप्टर आएगा इंटरसेक्शंस का, जो मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। तो अब ज्यादा चैप्टर नहीं बचे हैं, दो चार चैप्टर मैं फिर भी ये कह रहा हूं कि दो चार चैप्टर ही बचे हैं। कोर्स शायद नेक्स्ट वीक तक खत्म हो जाएगा और उसके बाद हम बात करेंगे डिक्टेशंस की। तो उम्मीद है कि आप लोग उस पर जल्दी पहुंचेंगे, बेसिक्स अच्छे से कंप्लीट की होगी तभी पहुंचेंगे। ये बीच का जो टाइम जिसमें मैंने आपको चैप्टर नहीं प्रोवाइड किए, मैं समझता हूं कि मैंने तो किसी कारणवश आपको ये Dictation मतलब चैप्टर्स नहीं प्रोवाइड किए, लेकिन आपके लिए ये अपॉर्चुनिटी थी अपना पूरा कोर्स को रिवाइज करने की। अब आपने नहीं की तो ये आपकी गलती है, कर ली तो बहुत अच्छी बात है। आपसे मुलाकात करता हूं अगली क्लास में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।